हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको बताते हैं कि गर्मी में खीरा का Sevan अधिक मात्रा में क्यों करना चाहिए। क्योंकि खीरा में भरपूर मात्रा में फाइबर, प्रोटीन, विटामिन सी और विटामिन ए पाया जाता है और खीरा खाने से शरीर हमेशा तरोताज़ा और ऊर्जा से भरा होता है। खीरा खाने से आप कई सारे बीमारियों को अपने शरीर से कोसों दूर रख सकते हैं और ये आपको पेट को हमेशा ठंडा रखता है, जिससे आपको लू लगने की समस्या से बचाता है। वीडियो को पूरा देखें। नंबर वन, अगर आप खीरा के Sevan गर्मी में करते हैं तो आपका शरीर हमेशा hydrate रहता है और यानी शरीर में पानी की कमी नहीं होता है। और आप खीरा का Sevan हमेशा करते हैं तो आपकी टॉन स्किन पदार्थ यानी मल को अपने शरीर से आसानी से बाहर निकाल सकते हैं, जिससे आपका शरीर हमेशा हेल्दी और स्वस्थ रहेगा।
टॉक्सिन्स।
नंबर टू, गर्मी में खीरा का Sevan करते हैं तो आपका पाचन तंत्र मजबूत रहता है। इससे फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि कब्ज की समस्या को कोसों दूर रखता है। खीरा का Sevan करने से मल सॉफ्ट होता है, जो आसानी से पेट साफ होता है और गैस अपच की समस्या से हमेशा राहत मिलता है। नंबर थर्ड, खीरा में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम और पोटेशियम पाया जाता है, जिससे आपको बीपी की समस्या से राहत मिलता है। नंबर फोर, गर्मी में खीरा खाने से आपके शरीर की इम्यूनिटी पावर को मजबूत करती है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। खीरा खाने से कई बीमारियां आसानी से दूर होती है। नंबर फाइव, अगर आप सोचकर हमेशा परेशान हैं कि वज़न हम कम कैसे करें, तो आप खीरा खाना शुरू कर दें। आपकी मोटापा धीरे धीरे कम होना चालू हो जाए, क्योंकि खीरा में कैलोरी नाम मात्र का होता है। नंबर सिक्स, अगर आप खीरा का लगातार Sevan कर रहे हैं या खा रहे हैं तो आपको स्किन से जुड़ी समस्या से राहत मिल सकती है, जैसे स्किन रेडनेस, सूजन, जलन, क्योंकि इसमें सिलिका पाया जाता है, जिससे आपके बालों और नाखूनों के लिए काफ़ी अच्छा लाभ मिलता है। देखा जाए तो यह स्किन टोनर की तरह खीरा काम करता है। और आप सभी को जानते हैं कि खीरा गर्मी के मौसम में लोगों को नेसेसरी समझ के या ज़रूरी समझ के करना चाहिए। Thank you.